मंत्री कहे कि 17 महीना में हमने ये कर दिया है, तो ये कितना, हम तो समझते हैं कि इसको राजनीतिक दृष्टिकोण से मूर्खता ही कहा जा सकता है, अज्ञानता ही कहा जा सकता है।
Lok Sabha चुनाव के पहले हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के संरक्षक जीतन राम मांझी ने तेजस्वी यादव के ऊपर भ्रष्टाचार और घूसखोरी का बड़ा आरोप लगाया है, जिसके बाद बिहार की राजनीतिक दलों में एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप की राजनीति शुरू हो गई है।
लेकिन वो कह रहे हैं, जो लोग मूर्ख है वो उसकी बात को समझ रहा है, जो विद्वान है, जिसको संविधान का ज्ञान है, वो हंसता है कि बताइए, मुख्यमंत्री हर चीज़ के लिए जवाबदेह है, मुख्यमंत्री सब डिसीजन लेता है, मंत्री कौन होता है जो कहते हैं कि 17 महीना में हमने ये कर दिया।
जीतन राम मांझी ने भी तेजस्वी यादव के ऊपर भ्रष्टाचार को लेकर बड़ा हमला बोला है। जीतन राम मांझी ने कहा है कि सरकार में रहते हुए आरजेडी कोटे से बने बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव और उनके मंत्रियों द्वारा जमकर पैसे का लेन देन किया गया है।
अगर शिक्षा नियुक्ति की बात अगर कर किए हो तो मैं तो कहा कल भी एक अपने मीटिंग में कि आज 21 लाख एकड़ जमीन बिहार में भूदान, सीलिंग और बिहार सरकार की है। हमारे यहाँ मात्र 13 या 14 लाख परिवार है जिनको जमीन एक धूर नहीं है। अगर बंटवा देते वो तब हम मानते कि राजस्व विभाग उन्हीं के पास था, तो वो तो पड़े क्या भाई, तो Transfer Posting में पड़े जिसको कि मुख्यमंत्री ने बंद कर दिया। तो क्या साबित हुआ कि मुख्यमंत्री का चलता है कि मंत्री का चलता है? इतना भी नहीं समझते हैं वो। इतना कहने के पीछे मेरा यही है कि अगर चलता तो आज सभी अंचल अधिकारी से 50-50 लाख रुपया लेकर के हजारों करोड़ रुपया कमा लिए थे लोग। आज नतीजा होता कि सब पोस्टिंग हो जाता, लेकिन nitish kumar उसको रोक दिए। तो मुख्यमंत्री का वर्चस्व होता है, जो मुख्यमंत्री चाहेगा वो करेगा। तो वही नियुक्तियां में भी हुई है। नियुक्तियां में जब तक nitish kumar नहीं चाहते एक नियुक्ति भी वो नहीं कर सकते थे। तो वो क्या समाज को कह चल रहे हैं कि 17 महीना में हमने सब किया। तो कहने का मतलब वो गलत उन्होंने राजनीतिक दृष्टिकोण से जो मुख्य समाज है उसमें वो कहते चल रहे हैं, और राजनीतिक रूप में जो पटु समाज है उनको इस तरह से हंसी कर।
यह बात जग जाहिर है कि जब भी राष्ट्रीय जनता दल के लोगों को सत्ता में रहने का मौका मिलता है, राजनीतिक रूप से अनैतिक काम में ये लोग लगे रहते हैं, चाहे वो Transfer Posting में धन उगाही का मामला हो या अन्य मामला, समय समय पर इस बात की जानकारी।
जीतन राम मांझी के द्वारा लगाए गए आरोपों को जेडीयू ने भी सही ठहराया है। जेडीयू प्रवक्ता अभिषेक झा ने कहा कि जब जब आरजेडी सत्ता में आती है तब तब ये लोग अनैतिक कार्य में लगे रहते हैं, भले चाहे वो Transfer Posting में धन उगाही का मामला हो, चाहे वो अन्य मामला हो।
यह बात जग जाहिर है कि जब भी राष्ट्रीय जनता दल के लोगों को सत्ता में रहने का मौका मिलता है, राजनीतिक रूप से अनैतिक काम में ये लोग लगे रहते हैं, चाहे वो Transfer Posting में धन उगाही का मामला हो या अन्य मामले हो। समय समय पर इस बात की जानकारी मुख्यमंत्री जी को मिलती रही और सबने देखा कि किस तरह कई फैसलों पर रोक भी लगती रही, जिसकी खींच इनके नेताओं के मुख से हमेशा बाहर आती रही है। यही बातें जीतन राम मांझी जी ने भी कही है।
जीतन राम मांझी जी ने ठीक ही कहा
वहीं आरोपों पर सहमति जताते हुए भारतीय जनता पार्टी प्रवक्ता अरविंद सिंह ने साफ कहा है कि जीतन राम मांझी ने सही कहा है कि 50-50 लाख रुपए का लेन देन हुआ है।
50-50 लाख रुपये का लेन देन हुआ है। वो पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, बिहार के अंदर की बात जानते हैं और इनकी पुष्टि माननीय मुख्यमंत्री जी सदन में विभागों की जांच करा कर जीतन राम मांझी जी ने ठीक ही कहा है कि 50-50 लाख रुपये का लेन देन हुआ है।
वो बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, बिहार के अंदर की बात जानते हैं।
वो पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, बिहार के अंदर की बात जानते हैं और इसकी पुष्टि माननीय मुख्यमंत्री जी सदन में विभागों की जांच करा करके उनके विभागों को पुष्टि कर दी है। तो जीतन राम मांझी जी ने जो कहा है वो सही कहा है और माननीय मुख्यमंत्री जी उसको जांच करके उस पर मुहर लगा दी है, जांच कराने का आदेश दे दिया है। तो जब दूध का दूध और पानी का पानी होना है तो इसमें बेचैनी किस बात की है? और घपले घोटाले हुए हैं तब तो विधायकों का खरीद फरोख्त हुई।
आदरणीय जीतन बाबू मांझी जी के सारे आरोप निराधार हैं, मनगढ़ंत हैं, हास्यास्पद हैं।
जबकि आरजेडी ने आरोपों का खंडन करते हुए आरजेडी प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने कहा कि जीतन राम मांझी के द्वारा लगाए गए सारे आरोप हास्यास्पद, मनगढ़ंत और झूठे हैं।
तेजस्वी यादव जी के 17 महीने के काम जो विश्व कीर्तिमान स्थापित हुए, लाखों लाख नौजवानों को नौकरी बांटी गई, नियुक्ति पत्र बांटे गए, आरक्षण का दायरा बढ़ाया गया, 2 लाख हर गरीब।
बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा 17 महीने में जो काम किए गए हैं वो एक नए कीर्तिमान को स्थापित कर रहे हैं।
आदरणीय जीतन बाबू मांझी जी के सारे आरोप निराधार हैं, मनगढ़ंत हैं, हास्यास्पद हैं। तेजस्वी यादव जी के 17 महीनों के काम जो विश्व कीर्तिमान स्थापित हुए, लाखों लाख नौजवानों को नौकरी बांटी गई, नियुक्ति पत्र बांटे गए, आरक्षण का दायरा बढ़ाया गया, 2 लाख हर गरीब परिवार को देने की व्यवस्था की गई। आदरणीय जीतन बाबू मांझी जी के सारे आरोप तेजस्वी यादव जी के लिए आशीर्वाद ही होंगे।
nitish kumar जी ने एक बार कहा था, जीतन राम मांझी जी को मुख्यमंत्री पद से हटाया गया कि गड़बड़ कर रहा था इसीलिए हटा दिया।
जीतन राम मांझी के आरोपों पर कांग्रेस ने सवाल पूछते हुए कहा कि जीतन राम मांझी को पहले ये बताना चाहिए था कि आखिर वो क्या गड़बड़ कर रहे थे कि nitish kumar ने उन्हें बिहार के मुख्यमंत्री पद से हटाया।
तो जीतन राम मांझी जी को तो पहले जनता के बीच ये बताना था कि आखिर वो क्या गड़बड़ कर रहे। nitish kumar जी ने एक बार कहा था जब जीतन राम मांझी जी को मुख्यमंत्री पद से हटाया गया कि गड़बड़ कर रहा था इसीलिए हटा दिए। तो जीतन राम मांझी जी को तो पहले जनता के बीच ये बताना था कि आखिर वो क्या गड़बड़ कर रहे थे कि nitish kumar जी ने उन्हें मुख्यमंत्री पद से हटाया। पहले अपनी गड़बड़ी बता दें, अपना भ्रष्टाचार बता दें, अपनी कमीशन खोरी बता दें, फिर वो दूसरों पर आरोप लगाएं, स्वतंत्र हैं, लेकिन खुद का मामला तो बताएं क्या गड़बड़ कर रहे थे।
शिक्षा नियुक्ति की बात अगर कर किए हो तो मैं तो कहा कल भी अपने मीटिंग में कि आज 21 लाख एकड़ जमीन बिहार में भुरान, सीलिंग और बिहार सरकार की है।
बता दें कि जीतन राम मांझी ने ये भी कहा कि तेजस्वी यादव को चिंता करनी चाहिए थी तो बजट सेशन छोड़कर भाग गए हैं, बाहर जाकर उलझुल बातें कर रहे हैं। उनके बारे में मैं कहना चाहता हूं कि वो क्या कहते हैं कि मैंने 17 महीने में सब कुछ किया, क्या मुख्यमंत्री नहीं होता है?
हमारे यहाँ मात्र 13 या 14 लाख परिवार है जिनको जमीन एक धूर नहीं है।
वो तो उप मुख्यमंत्री थे।